हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू माई यूटूब चैनल टेकनिकल सेलेक्टर तो दोस्तों आज के इस वीडियो में कुछ इंट्रेस्टिंग और यूटूब के बारे में जो यूटूबर हैं जो जिनको डॉलर मिलती है यानि पैसा मिलता है और जिनको नहीं भी मिलता है जिनका मोनेटाइजेशन ओन होने वाला है उसी के बारे में बताने वाला हूँ कि क्या कुछ YouTube के यूटूब से कुछ नया कुछ अपडेट हुआ है जिसके में कुछ बहुत सारे फॉल्ट थोड़ा आ गए हैं उनको क्या कैसे होगा है क्या हुगा है और सारा चीज मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ जैसे आप लोग को देखिए कि जैसे आप वाइटी इस्टीडियो अगर आप यूटूबर है एक तो वाइटी इस्टीडियो आप रखते ही होंगे तो उसको उपन कर लेना है और उपन करके आप देख सकते हैं यहाँ पे ओपन जैसे ही किजिएगा तो आप यहाँ पे यहाँ पे दिखाता है तो आपको यहाँ पे लाइफ टाइम पर क्लिक करके और यहाँ पे लाइफ टाइम पर क्लिक करना है आप देख सकते हैं आप लाइफ टाइम पर क्लिक करना है जैसे ही आप लाइफ टाइम पर क्लिक करते हैं तो आपके समने कुछ ऐसा इंटरफेस आ दिखा रहा है मेरा यहां पर और यहां पर देख सकते हैं कि यहां पर मेरा सही दिखा रहा है यानि कि यहां पर जो आपका मिनट दिखा रहा है यहां पर सही दिखा रहा है तो एक यूटूब अपडेट किया था क्या कि जो क्रोम पर है वहां पर दूसरे जगह से वहां पर भ पहले desktop साइट पर कर लेंगे और उसके बाद यहां पर आपको सर्च मरना यानि आपका चैनल यहां पर ओपन करना YouTube.com आपको यहां पर सर्च कर लेना होगा यह बहुत ही बड़ा अब यह आया है अपडेट और इसमें क्या पता क्या फॉल्ट हुआ है क्या नहीं अब देखिए यह तो बहुत कौमी लोग को अभी जनकारी है कि यह कैसे यह गलत इतना यह mistake हो चुका है अब देखिए क्या होता है इसमें लगभा लगभा मेरे सारे दोस्त और फ्रेंड्स भी यह लोग देख चुके है और सारे लोग यह बता है कि इसमें क्या हुगा है आपका भी क्या हुगा है क्योंकि मुझे भी पता चले कि केवल मुझे और मेरा दोस्त लोग को ही यह हुआ है कि और भी सारे यूटुबर्स लोग को है तो मुझे कमेंट करके जरूर से बताएं कि ये क्या आप लोग को भी ये प्रोब्लेम हुआ है थोड़ा सन्येट चलो सल रहा है इसी को बज़े से थोड़ा प्रोब्लेम हो रहा है और उसके बाद आपको यहाँ पे अपना चैनल में लोगिन है तो लोगिन हो जाना है क्रोम में उसके बाद इस पर क्लिक करके अपने चैनल में आ करके YT बेटा में जाना है यहाँपे अपना YT Studio बेटा में आप लोग को चले जाना है जैसे ही आप YT Studio बेटा में जाते हैं तो यहाँपे कुछ loading होकर open होगा आपका यहाँसे ऐसा इस परकर से आपका channel open होता होगा अब देख सकते हैं कि आपको इस पर कर से आपका चैनल यहाँ पर open होता है जैसे ही आपका यहाँ पर open होगा तो आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं इसको zoom करके दिखा दे रहा हूँ यहाँ पर channel analytics दिखा दे रहा है आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा तो इसी के जस्ट नीचे यहाँ पे go to channel analytics आप लोगो दिखाई दे रहा होगा इस पर click करना है आप जैसे हैं यहाँ पे आप click करते हैं तो आपके सामने कुछ ऐसा interface आप लोगो देखने के लिए मिल जाता होगा तो जैसे हैं आपके यहाँ पे ऐसा interface देखने के लिए मिलेगा उसके बाद आपको देखी यहाँ पे दिख रहा होगा last 28 days यहाँ पे आप लोगो दिखाई दे रहा होगा तो इस पर आप लोगो को click करके और इसको यहाँ पे lifetime कर देना है यहां पर lifetime यहां पर click कर देना है आपको यहां पर lifetime click कर देना है यानि आप यहां पर देख सकते हैं कि यहां पर भी आपका 59.1K आपका देख रहा है view यहां पर दिखाई दे रहा है और watch time जो है 104.7K आपका watch time यहां पर दिखाई दे रहा है और सस्क्राइबर इतना है और इसका तो इससे कोई मतलब यह नहीं है लेकिन आप जैसे-देखो आपका यहां भी ठीक है और लेकिन वहां भी ठीक है अब देकिए आप जैसे कि आपके मुनेंटाईसें को ऐ satellite पैनल होने वाला है या हो चुका है तो आप देख सकते हैं यहां पर देखने के लिए मिल जाता है और यहां पर भी अभी तो ठीक चल रहा था अब देखिए आपको यहां पर देखने के लिए मिल जाएगा कुछ ऐसा अब देख सकते हैं और उसके बाद देखिए आप आप लोग को यहां पर दिख रहा होगा यहां पर सर्च करने का उप्शन लास्ट में यहां पर जो चैनल का लोगों होगा यहां पर लेफ्ट साइट में यानि इस्टीडियो रेट कलर से लिखा होग यानि कि यहीं से आपका पता चलता है कि कितना आपका सस्क्राइबर करना है इस मतलब जरूरी है आपका चैनल मोनेटाइजेशन होने के लिए और कितना आपका नहीं है चैनल मोनेटाइजेशन ओन होने के लिए तो जैसे कि मेरा आपका यहां पर देख सकते हैं यहां पर आ आपको कितना public watch time यानि यहां पे देखिए मेरा 16,087 यहां पे यह हुए public watch time लिखा गया है और यहां पे आप देख सकते हैं कि यहां पे मेरा कुछ ज्यादा ही है जैसे कि मैं आपको अभी calculator निकाल के आपको सामने life proof आपको दिखा सकता हूँ एक लाग चार सो जैसे कि मेरा है जैसे कि मानि जभी उसको 600 को छोड़ते हैं इसी को मानि जैसे आपको कलकुलेटर निकाल लेता हूँ और उसके बाद आप लोग के सामने यहां पे 1,4,000 जैसे कि इसमें डिवाइड करता हूँ 60 से जैसे कि 60 से तो देखी यहां पे आपको दिखने के लिए मिल जाता है 17,333 यहां पे आप लोग को यहां पे देख सकते हैं यहां पे घंटा है और यहां पे आपको मुझे 16,087 ही दिखाई दे रहा है आप देख सकते हैं अभी 600 का उतना छोड़ ही दिया फिर भी इतना कम है क्योंकि उससे ज्यादा ही होना चाहिए था तो देखी यहां पे अभी कितना कई मुझे लगता है कि इसमें ज्यादा कहीं फर्क है यहां पे अभी 6,000 मतलब 16,000 घंटा ही इसमें दिखा रहा है और यहां पे आपको दिवाइड करते हैं 60 से यानि आपको घंटा में चेंज करना है तो 60 से डिवाइड करना होगा तो आपका 1733. कुछ-कुछ यहां पर यहां पे आपको रियल में आपको 17,000 मान लिजिए कि आपका वास्टाइम यहां पे सो कर रहा है और यहां पे आप आप देख सकते हैं वास्टाइम हावर दिखा रहा है तो यही एक फॉल्ट आया है वाइटी इस्टूडियो मतलब यूटूब इन्हें यूटूब के दवारा ये फॉल्ट आया है तो ये कैसे ठीक होगा आप देखिए क्या होता है 24 गंटे में अगर आपके पास भी अगर आया है अगर ऐसा वीडियो आप लोग को पसंद आई होगी अगर पसंद आई तो अपने सारे उन सारे यूटूबर्स को शेयर किजिए जिनको ये इस बारे में नहीं पता है अगर पता नहीं है तो उनके पास सारे के पास शेयर करिए और ये ट्रिक को बारे में बताए कि ये क्या है कैसे उन झाल झाल